हेलो स्टूडेंट्स, आज हम सीखेंगे what is Nessler's reagent. Nessler reagent होता है, काफ़ी इंपॉर्टेंट रिएजेंट है। इसका फॉर्मूला होता है K two H G I four. अगर हम नाम लिखें तो होगा potassium tetra iodo mercurate. Potassium tetra iodo mercurate, ये होता है Nessler reagent. इस Nessler reagent का यूज़ किया जाता है अमोनियम आयन को आइडेंटिफाई करने में। गिवन केमिकल में, गिवन कंपाउंड में अमोनियम आयन प्रेजेंट है या नहीं, इसको हम Nessler reagent से टेस्ट करेंगे।